इलेक्ट्रिकल सिस्टम में हम high voltage circuit breakers जैसे ACB, VCB, OCB, ABCB और HF6 इन सब का यूज़ क्यों करते हैं, और अगर इनकी जगह पे हम अपने नॉर्मल circuit breaker का यूज़ करें तो हमें क्या दिक्कत आएगी, ये सब तुम आज जानोगे इस वीडियो में। और अगर इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड नॉलेज तुम्हें अपने काम की लगती है तो तुम्हें क्या करना है, हाँ, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और साथ में घंटी दबा के ऑल पे भी क्लिक कर देना है। ये उतना ही ज़रूरी है जितना समोसे के साथ चटनी। अब किसी भी सर्किट के अंदर मेनली तीन चीज़ें होती हैं, एक है लोड, दूसरा है पावर सोर्स जो कि लोड को वोल्टेज देता है, और तीसरा है स्विच जो कि जब चाहे सर्किट को ऑन या फिर ऑफ कर सकता है। अब किसी भी लोड के अंदर से जो करंट है वो डायरेक्टली उस पर लगाए गए वोल्टेज पे डिपेंड करता है। ये कहना है ओम्स लॉ का, यानी कि V is equal to होता है IR। R यानी कि लोड का रेजिस्टेंस, मान लो यहाँ पे कांस्टेंट है। अब जैसे जैसे हम इस वोल्टेज को बढ़ाते जाएंगे इसके अंदर से करंट की मात्रा भी बढ़ती जाएगी जब तक ये स्विच ऑन है तब तक। अगर हम इस स्विच को ऑफ कर दें तो कोई भी करंट इसके अंदर से पास नहीं होगा, फिर चाहे हम वोल्टेज को बढ़ाएं या फिर घटाएं। लेकिन ज़रा सोचो, मान लो अभी यहाँ पे स्विच ऑफ है, उसके बाद भी मैं वोल्टेज को यहाँ पे बढ़ाता जा रहा हूँ। पहले ये थी 240 वोल्ट, फिर मैंने कर दिया 500 वोल्ट, अब कर दिया 1000 वोल्ट, फिर कर दिया 1500 वोल्ट, 2000 वोल्ट। अब भी जो यहाँ पे सर्किट है वो ऑफ ही रहेगा और कोई भी करंट इसके अंदर से पास नहीं होगा। लेकिन 2000 वोल्ट के बाद भी मैंने और ज़्यादा वोल्टेज को बढ़ा दिया। मानो यहाँ पे मैंने वोल्टेज को कर दिया 3000 वोल्ट, 3 किलो वोल्ट, ठीक। अब क्या होगा, ये जो स्विच है ये इलेक्ट्रिसिटी को नहीं रोक पाएगा और इलेक्ट्रिसिटी इस स्विच के बंद होने के बाद भी तुम्हारे सर्किट से फ्लो करना शुरू कर देगी। तो यहाँ पे high voltage की वजह से होगा क्या, ये जो स्विच है ये इलेक्ट्रिसिटी को रोकने में नाकामयाब हो जाएगा और इसके ऑफ होने के बाद भी जो करंट है इस सर्किट से पास होना शुरू कर देगा। अब ऐसा क्यों है? देखो, जो हमारे नॉर्मल स्विच होते हैं, जैसे कि ये है जिसको हम फैंस वगैरह फिर लाइट्स वगैरह को ऑन या ऑफ करने में इस्तेमाल करते हैं, इसके अंदर क्या होता है, एक तो हमारा फिक्स कॉन्टैक्ट होता है जो कि इसमें है ये वाला, ये ऊपर वाला जो है फिक्स कॉन्टैक्ट है, और एक होता है मूविंग कॉन्टैक्ट जो कि है ये वाला। अब हम इसको ऑन या ऑफ कर रहे हैं तो हम क्या कर रहे हैं, इस मूविंग कॉन्टैक्ट को बार बार अप या डाउन कर रहे हैं। मतलब ऑन करने पे ये इस पर टच हो जाता है और जब ऑफ करने पे ये इससे दूर हो जाता है। अब हर एक स्विच की या फिर circuit breaker की अपनी एक ऑपरेटिंग वोल्टेज होती है जिस पे वो सही से काम कर सकता है। फॉर एग्जाम्पल, मान लो इस स्विच की जो ऑपरेटिंग वोल्टेज है वो है 240 वोल्ट, लेकिन फिर भी सेफ्टी के लिए मान लेते हैं कि ये 1000 वोल्ट तक के लिए आसानी से काम कर सकता है। मतलब 1000 वोल्ट की बिजली को ये आसानी से ऑन या फिर ऑफ कर सकता है। लेकिन अगर वोल्टेज को हम इसकी सेफ्टी लिमिट से भी ज़्यादा हाई कर दें, मतलब 1000 से भी ज़्यादा कर दें, 1500 कर दें या फिर 2000 कर दें, तो क्या होगा, ये जो स्विच है ऑफ होने के बाद भी इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करना शुरू कर देगा।
अब ऐसा क्यों है तो ज़रा ध्यान से समझो। इस टाइप के जो स्विच होते हैं नॉर्मल स्विच, वे इस्तेमाल करते हैं एयर का इलेक्ट्रिसिटी को रोकने के लिए। वो कैसे? देखो, ये जो इसका मूविंग कॉन्टैक्ट है और ये जो फिक्स कॉन्टैक्ट है, जब हम इनको ऑफ कर देते हैं, मतलब दूर कर देते हैं, तो इनके बीच में क्या आ जाता है? एयर। और एयर में से जो इलेक्ट्रिसिटी है वो पास नहीं हो सकती। तो यहाँ पे जो एयर है वो वोल्टेज को या फिर कहूँ करंट को रोक देती है पास होने से, ठीक। लेकिन अगर वोल्टेज को हम बहुत ज़्यादा बढ़ा दें तो एयर की जो डाइइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ है वो जो है ब्रेक डाउन हो जाएगी। अब ये डाइइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ क्या होती है तो ज़रा ध्यान से समझना। किसी भी इंसुलेटर की high voltage लगाने के बाद भी अपने अंदर से करंट को पास ना होने देने की टेंडेंसी, पास ना होने देने की क्षमता कहलाती है उसकी डाइइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ। फॉर एग्जाम्पल, ये एक मार्कर है जो कि पूरी तरह से एक इंसुलेटर है क्योंकि ये प्लास्टिक से बना है। अब अगर मैं इसके दोनों एंड्स पे वोल्टेज लगाऊं, मतलब इधर और इधर वोल्टेज लगाऊं, तो इसके अंदर से कोई भी करंट पास नहीं होगा क्योंकि ये एक इंसुलेटर है। लेकिन अगर मैं उस वोल्टेज को बढ़ाना शुरू कर दूं, मान लो 250 वोल्ट था, मैंने उसको 500 कर दिया, 1000 कर दिया, 10,000 कर दिया, 1 लाख कर दिया, 2 लाख कर दिया, मतलब मैंने वोल्टेज को बहुत ही ज़्यादा बढ़ाना शुरू कर दिया, तो एक टाइम ऐसा आएगा जब ये उतने वोल्टेज को हैंडल नहीं कर पाएगा और इसके अंदर से भी करंट पास होना शुरू कर देगा। अब जितने ज़्यादा से ज़्यादा वोल्टेज को ये झेल सकता है उतनी ही ज़्यादा इसकी डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ मानी जाएगी। अब मान लेते हैं कि 2 लाख वोल्ट तक का वोल्टेज झेल सकता है और उसके बाद इसके अंदर से करंट पास करना शुरू कर जाएगा, तो हम ये बोलेंगे कि 2 लाख वोल्ट पे इसका जो डाइलेक्ट्रिक ब्रेकडाउन है वो हो जाएगा। डाइलेक्ट्रिक ब्रेकडाउन का मतलब होता है जिस वोल्टेज पे तुम्हारा जो इंसुलेटर है वो एज ए कंडक्टर बिहेव करने लगे और उसके अंदर से करंट पास करना शुरू कर दे, वो कहलाता है उसका डाइलेक्ट्रिक ब्रेकडाउन। तो ऐसे सर्किट में अगर हम इस टाइप के स्विच को यूज़ करें तो क्या होगा, इसके जो दोनों पॉइंट्स होंगे ऑफ होने के बाद उनके बीच में एयर होती है, तो यहाँ पे एयर का डाइलेक्ट्रिक ब्रेकडाउन हो जाएगा और high voltage की वजह से हवा में से ही तुम्हारा जो करंट है वो पास करना शुरू कर देगा। तो इसी वजह से हम जो नॉर्मल स्विच हैं या फिर सर्किट ब्रेकर्स हैं उनका यूज़ high voltage में नहीं कर सकते। इसके लिए कुछ स्पेशल टाइप के जो circuit breaker है उनका यूज़ होता है, जैसे तुम्हारा एयर circuit breaker है, vacuum circuit breaker है, oil circuit breaker है। अब जो ऑयल की डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ है वो हवा के मुकाबले बहुत ही ज़्यादा होती है। मतलब कहने का ये है, मान लो नॉर्मल कंडीशन में ये जो स्विच है ये इतने ज़्यादा high voltage को नहीं झेल सकता, मतलब जब भी तुम इसको ऑफ करोगे उसके बाद भी इसके अंदर से करंट पास होता रहेगा। लेकिन अगर तुम इसको ऑयल में डुबा दो, मतलब जिस ऑयल का यूज़ हम circuit breaker में करते हैं उसमें डुबो दो, तो ये और भी ज़्यादा वोल्टेज को हैंडल कर सकता है। मतलब जब हम इसको हवा में यूज़ कर रहे थे तो मान लो ये 3 किलो वोल्ट तक झेल रहा था, इसके बाद जो है इसके अंदर से करंट पास हो रहा था, तो अगर हम इसको ऑयल में डाल देंगे तो इसकी जो डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ है वो बढ़ जाएगी और मान लो ये तुम्हारा 6 किलो वोल्ट तक झेल पाएगा। मतलब ऑयल की जो डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ है वो हवा से ज़्यादा होती है, मतलब ऑयल को ब्रेक डाउन करने के लिए ज़्यादा वोल्टेज की हमें ज़रूरत पड़ती है।